नमस्कार मैं हूँ अंजली और आप देख रहे हैं DBS TV तो चले शुरात करते हैं आज की प्रमुखबस से यवस्था की है बिहार में बढ़ते सड़का हाथसों को देखते हुए सरकार निवाहन दुरगटना सहयता निधी बनाई है जो लोगों को हाथसों के बाद मुआफजा राशी के रूप में मदद पहुंचाएगी इस नदी में 50 करोड की राशी जमा की जाएगी जो जरूरत क की अनसार लोगों को दी जाएगी इसको लेकर परिवाहन विभाग ने बैठक कर सभी जलों के जला परिवाहन अधिकारियों को जारी आदेश में कहा गया है कि आगर हाथसा होने पर घारियों का बीमा नहीं मिला तो पूरी राशी वहन मालिकों से वसूल की जाएगी पीड़ तो परिवारों द्वारा दावा करने के 30 दिनों की भी तरी है नाशी वहन मालिकों को देनी होगी आदेश में कहा गया है कि वहन मालिक अगर आदेश का पाला नहीं करते हैं तो वहन को जब्त करके निलामी की जाएगी खबरों में आप तक लिबस इतना ही मिलते हैं फिल ऐसी ही किसी बड़ी खबर के साथ तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहें डी बीएस टीवी